हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे आखिर हिस्टेरोस्कोपी क्या होती है। आज हमसे ओपीडी में एक सवाल पूछा गया कि आखिर हिस्टेरोस्कोपी क्या होती है। तब हमें लगा कि ये वैसे तो बहुत कॉमन है हमारे लिए, लेकिन एक ये मेडिकल टर्म है, तो आप लोगों के लिए थोड़ा सा ये नया टर्म हो सकता है। तो आज हम इस वीडियो में आपको ये बताएंगे कि आखिर हिस्टेरोस्कोपी क्या होती है, कैसे होती है और इसके क्या फ़ायदे हैं और इसे कब करवाना चाहिए, कैसे करवाना चाहिए, इसमें कितना समय लगता है और इसके क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं। हिस्टेरोस्कोपी बच्चेदानी की दूरबीन से होने वाली जांच को बोलते हैं, यानी कि जब बच्चेदानी के रास्ते से यानी वेजाइना से जब भी हिस्टेरोस्कोप, हिस्टेरोस्कोप यानी कि एंडोस्कोप यानी कि जो दूरबीन होती है जो बच्चेदानी के अंदर डाली जाती है तो उसको हिस्टेरोस्कोप बोलते हैं, और जब पेट के अंदर डालते हैं तो उसको लेप्रोस्कोप बोलते हैं। है तो ये स्कोप, स्कोप का मीनिंग दूरबीन, और जब ये जिस एरिया में डाली जाती है, जिस भी ऑर्गन के अंदर या जिस यूज़ शरीर के जिस हिस्से में इसको यूज़ किया जाता है उसके हिसाब से इसका नाम दे दिया जाता है। तो जब हिस्टेरोस्कोप बच्चेदानी के रास्ते से वेजाइना से यूट्रस के अंदर इंसर्ट किया जाता है और जब बच्चेदानी के अंदर का पिक्चर हमें बाहर दिखाई देता है टेलीविज़न के स्क्रीन पर, तब हम उसे बोलते हैं कि ये हिस्टेरोस्कोपी है। अब हिस्टेरोस्कोपी करवाने का फ़ायदा क्या है? हिस्टेरोस्कोपी जब अपन करवा रहे हैं, यानी कि जब अपन दूरबीन बच्चेदानी के अंदर डाल रहे हैं तो बच्चेदानी के अंदर की जो भी मिस्ट्री है वो सारी सामने आ जाती है। अंदर कोई पर्दा है, गांठ है, पॉलिप है, एडिजन है, इन्फेक्शन है, कोई फॉरेन बॉडी है, तो सब कुछ हमें बाहर पता चल जाता है कि हाँ अंदर ये बीमारी है। तो कई बार हमें ये कन्फ्यूज़न होता है कि आखिर बच्चेदानी में चल क्या रहा है, क्यों ये प्रॉब्लम हो रही है। तो डॉक्टर आपको ये सलाह देते हैं कि आप अपना हिस्टेरोस्कोपी करवा लीजिए ताकि हम ये देख पाएँ, बच्चेदानी के अंदर जाके झांक पाएँ कि आखिर बीमारी क्या चल रही है। किसी भी बीमारी का तभी इलाज संभव है जब उसका डायग्नोसिस सही हो, यानी कि अगर हमें ये पता चले कि अंदर जैसे गांठ है या पॉलिप है तो हम उसको निकाल देंगे तो हो सकता है कि आपकी माहवारी की समस्या सॉल्व हो जाए, आपको बच्चेदानी नहीं निकलवानी पड़े, सिर्फ सिंपल से नीचे से जो दूरबीन की जांच कर कर जो इलाज किया जाए उसी से आपका इलाज पूरा हो जाए। कई बार होता है कि आपको बच्चे लगने की समस्या हो रही है और अंदर बच्चेदानी अंदर से चिपकी हुई है, तो जब वो दूरबीन डालकर देखेंगे तभी ये क्लियर हो पाएगा। और फिर जो भी चिपकी हुई बच्चेदानी है उसको हम सही कर सकते हैं, नीचे उसके साथ से ही कैंची डालकर, सीजर डालकर उसको सही कर दिया जाता है। कई बार बच्चे लगते हैं लेकिन जल्दी जल्दी अबॉर्शन हो जाता है, तो बच्चेदानी में पर्दा होने की यानी कि यूट्राइन सेप्टम होने की संभावना हो सकती है, तो उसको भी बच्चेदानी अंदर से हिस्टेरोस्कोपी के द्वारा ही ठीक किया जाता है। जो पर्दा होता है उसको सीजर से कट कर दिया जाता है। इसके अलावा कई बार बच्चेदानी के अंदर स्पेस काफ़ी कम होता है, कैविटी का स्पेस छोटा होता है, तो उसका कैविटी एनहांसमेंट कर दिया जाता है, यानी कि कैविटी को कट लगाकर थोड़ा बड़ा कर दिया जाता है, जिससे कि बच्चे को आगे बढ़ने का स्पेस मिल सके और आपके अबॉर्शन की संभावनाएं कम हो सके। तो इस प्रकार से जब भी दिमाग में ये कन्फ्यूज़न हो कि बच्चेदानी के अंदर क्या चल रहा है और हमें उसके अंदर जाके देखना है, तो फिर हमें हिस्टेरोस्कोपी करवानी चाहिए। हिस्टेरोस्कोपी आप is a day care procedure, यानी कि आप वॉकिंग जा सकते हैं, वॉकिंग आ सकते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा चौबीस से अड़तालीस घंटे के लिए ऐसा एडमिट रहने की ज़रूरत नहीं होती है।
ऑफिस हिस्टेरोस्कोपी भी बहुत प्रचलित है, यानी कि आपको बिना अनस्थेसिया दिए ऑफिस के अंदर भी ये जांच हो जाती है, क्योंकि आजकल की जो दूरबीन है वो बहुत ही पतली 2.9 mm की आ गई है, तो 2.9 mm बहुत ही पतला होता है, जिसके लिए कि बच्चेदानी के मुंह को डायलेट नहीं करना पड़ता और बिना पेन ये सीधा अंदर चली जाती है। इसके लिए बहुत ज़्यादा अनस्थेसिया नहीं देना पड़ता, इसलिए बिना अनस्थेसिया के भी ये जांच संभव है। और अगर आपको अनस्थेसिया नहीं दिया गया है तो आप डेफिनेटली एक से दो घंटे के बाद अस्पताल से घर वापस जा सकती हैं। तो ये जांच आप आराम से खुशी-खुशी करवा सकती हैं, क्योंकि इसमें कोई बहुत ज़्यादा दर्द नहीं होने वाला, आपको बेहोशी भी नहीं दी, देने वाले और आपके इसमें पेट पर किसी प्रकार का कट या कोई चीरा नहीं लगने वाला और आपकी बीमारी का भी सौ परसेंट इलाज हो जाएगा, क्योंकि जो दिखेगा तो बीमारी पता चलेगी और बीमारी पता चलेगी तो उसका इलाज भी हो जाएगा। इसलिए यदि आपके डॉक्टर ने आपको हिस्टेरोस्कोपी बताया है तो घबराएं नहीं, अपनी जांच ज़रूर करवाएं, अपना और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। और इससे रिलेटेड आपके कोई भी क्वेश्चन, सवाल जवाब हों तो आप डेफिनेटली हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।